मार्केट सिचुएशन आई, चाहे पाँच, चार पांच दिनों से 2000 पॉइंट नीचे मार्केट गिर गया है। आप मिड कैप में ले लो, बिल्कुल रिस्क नहीं चाहते, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। लार्ज कैप कैटेगरी का फंड ले सकते हो जहां पे इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। बस इतना ध्यान रखना कि हमें छोटी मोटी जो गिरावट है ये से हमसे बिल्कुल दूर रहना है, हमें बिल्कुल भी नहीं सोचना है कि तो कहते हैं कि देखो यार, Mutual Fund या शेयर मार्केट में आप इन्वेस्ट करना हो ना तो आपका जो जिगरा थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए, क्योंकि अगर ऐसी सिचुएशन आती जैसे अभी आई है, मार्केट सिचुएशन आई चाहे पाँच, चार पांच दिनों से 2000 पॉइंट नीचे मार्केट गिर गया है, और अगर ऐसी सिचुएशन आ जाए, काफी लोग मेरे पास ना मैसेज कर रहे हैं कि भाई साहब मैं तो पैसे निकाल रहा हूं, रिडीम कर रहा हूं, मेरी हिम्मत नहीं है। देखो यार, अगर आपके अंदर हिम्मत नहीं है तो सच बता रहा हूं, आप एक आम इन जिंदगी जो एफडी वाले जीते हैं ना वैसे जीना चालू कर दो, क्योंकि सिंपल बोलूंगा, ये सिचुएशन आनी थी, आना तय था, हो सकता है आने वाले सात दिनों तक ये सिचुएशन रहे। क्लियर बोल रहा हूं मैं, आने वाले सात दिनों तक ये सिचुएशन रहे, मार्केट और गिर सकता है। एक चीज हमेशा ध्यान रखना, आपने 2020 में जो किया है ना उसी को हमें रिपीट करना है। याद करो, मैं आपको कुछ Mutual Fund के बारे में बताना चाहूंगा, स्क्रीन रिकॉर्डिंग सामने रहेगी, इसके बाद स्टार्ट करूंगा कि मैंने पचास हजार का LUMPSUM जो किया है, रिकॉर्डिंग दिखाऊंगा लाइव कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट फंड में किया है। लेकिन आप देखो, खुद देखो कुछ इंपॉर्टेंट फंड के बारे में। 2020 के बाद जो लोगों ने तगड़ा रिटर्न कमाया है, क्यों कमाया है? क्योंकि 2020 में जब मार्केट गिरा था, देखो यार, आप लोग को ना मुझे ना डेमो दिखाने की आदत सी हो गई है। सिंपल सी बात बताता हूं, मैं सेंसेक्स की कहानी सुनाऊंगा। पिछले पांच साल है 2020 में जितने लोगों ने यहां इन्वेस्ट किया है, मार्केट जब यहां हुआ है, लोगों ने ना 20 से 25 परसेंट रिटर्न कमाया है। Mutual Fund में देखो, कुछ फंड का दिखाऊंगा आपको, जो फंड ने पिछले दो तीन साल लास्ट थ्री ईयर में 40 परसेंट, पचास परसेंट, साठ परसेंट रिटर्न दिया है। ये कब आया है? ये तब आया है जब आप उस सिचुएशन को झेल के निकले हो, है ना। आप हाहाकार मचा दिए हो कि भाई साहब पैसे मेरे इतने चले गए हैं, मैं निकाल ले रहा हूं, जो बिल्कुल गलत है, मैं क्लियर बोलूंगा। 2020 सिचुएशन आई थी, आपने यहां तक वेट किया, 20 से 25 परसेंट कमाया कि नहीं कमाया? केवल एक साल के अंदर, एक साल के अंदर आप यहां देखो लगभग 48 परसेंट रिटर्न आपने कमाया है। समझ गए ना, सिचुएशन ऐसी आती है। अब मैं मानता हूं यहां पर सिचुएशन थी, लेकिन आप देखो यार, मैं कैमरा में थोड़ा पास रखना आप इसको वीडियो, 65 परसेंट लोगों ने रिटर्न कमाया है यार, समझ रहे हो। अब ये सिचुएशन आप देखो, मैं केवल यहां टच करूंगा, ये देखो सिचुएशन, यहां तक आप वेट करते रहे, लोगों ने 89 परसेंट, एटी सिक्स परसेंट पैसा कमाया है, पैसा लगभग लोगों का डबल हो गया है। तो ये सिचुएशन कहानी क्या बताती है? कहानी ये बताती है कि भैया जब भी ऐसा मौका मिले, 50, 60, 70, 80 जो भी आपके पास हो, दे डालो, झोंक दो भैया, यही यही पैसा बनेगा। अगर आप डरोगे यहां पैसे नहीं बना पाओगे। क्लियर मैं कह रहा हूं, कहानी इसमें कोई दो राय नहीं है, क्योंकि जब इंडिया के टॉप 50 कंपनी ही नीचे गिर जाती हैं, पिछले पांच दिन की कहानी देखो, पिछले वन मंथ की कहानी देखो, तब आपको एक क्लियर समझ में आ जाना चाहिए कि भाई साहब ग्लोबल मार्केट सिचुएशन है, कोई इंडिया की बात नहीं है, हमारे भारत की कंडीशन खराब नहीं है, ये ग्लोबल रिसेशन है। और जब बात ग्लोबल की आती है ना तो कोई भी सेक्टर हो, IT, FMCG sector, auto sector, सारे सेक्टर में प्रॉब्लम आती है। उसी समय मार्केट गिरता है और जब मार्केट गिरता है तो आपके म्यूचुअल फंड्स वगैरह डेफिनेटली गिरते हैं। इसीलिए मैं क्लियर बोला कि भाई मार्केट जब गिरता है तो मैं चाहता हूं और गिरे, मैं तो सचमुच चाहता हूं और गिरे ताकि मैं और LUMPSUM कर डालूं, जैसा मैंने अभी ₹50,000 LUMPSUM भी रिसेंटली किया है। मैं आपको दिखाना चाहूंगा कौन से म्यूचुअल फंड में किया है, क्योंकि सिचुएशन ऐसी है कि बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, बहुत अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी है। आप यहां LUMPSUM कर सकते हो 20, 30, 40, 50 मैंने किसमें किया अभी मैं आपको दिखाना चाहता हूं। ऑल दो एक दिन का लॉस लगभग 32,000 एक दिन का लॉस हुआ मुझे, लेकिन मैं जानता हूं कि आने वाले समय में यही 32,000 70-80 हजार 1 लाख के प्रॉफिट पे भी जाएगा। मुझे पता है अच्छे से, क्योंकि मैंने 2020 देखा है, रशिया यूक्रेन वॉर देखा है, ये सारी सिचुएशन अपन देखते आ रहे हैं, आप लोग भी देखते आ रहे हो। तो ये चीज को सोचा करो हमेशा, जब इन्वेस्टमेंट करना हो और जो आपने पैसे डाला वो पैसे निकालने से पहले ये सोचा करो कि भैया ये पैसे क्यों मैं ना निकालूं, क्योंकि पिछला भी ऐसा हमने देखा है, तो नई कहानी तो है नहीं। चलो मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूं कि कहानी क्या रही है और मैंने कौन से म्यूचुअल फंड में इसमें मैंने इन्वेस्ट किया है। जब बात 50,000 की आ जाती है तो केवल एक दिन का मार्केट गिरा गिरा था। मैंने रिसेंटली कल ही 50,000 इन्वेस्ट किया। 50,000 को मैंने दो फंड में डिवाइड कर दिया, दोनों इंपॉर्टेंट फंड में, और उस फंड में मैंने इन्वेस्ट किया। अब मैं आपको दिखाता हूं कौन से इंपॉर्टेंट फंड में मैंने इन्वेस्ट किया, आपको दिखाने की कोशिश करूंगा। और ये फंड है, मैं सबसे पहले एक तो मैं स्मॉल कैप कैटेगरी का फंड मैंने डाला, क्योंकि मुझे पता है मार्केट करवट बदलेगा तो स्मॉल कैप तेजी से रिटर्न देगा। एक मिड कैप लिया, रिस्क थोड़ा सा कम, रिस्क मिनिमाइज करके वो फंड लिया मैंने। अब आप देख सकते हो कि जब मैं बात करूंगा स्मॉल कैप की तो मैं स्मॉल कैप में कौन से फंड में इन्वेस्ट करना चाह रहा हूं आप देख सकते हो, ठीक है। अब मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा कौन से फंड में मैंने इन्वेस्ट किया। वो है हमारा axis small cap fund. Axis small cap fund में लगभग 4% की गिरावट देखने को मिली। लास्ट वन मंथ की कहानी बहुत इंपॉर्टेंट थी। पिछले छह महीनों की कहानी देखा जाए तो छह महीनों में तो रिटर्न ठीक ठाक था, लेकिन ओवरऑल 24%। मैं क्या देखता हूं, मैं एक चीज देख रहा हूं कि भाई साहब इस फंड ने ओवरऑल 24% का रिटर्न दिया है। और अगर 24% का रिटर्न इस फंड ने दिया है तो भाई साहब सिंपल दिमाग का ढक्कन तो खोलने की जरूरत नहीं है कि 24% ओवरऑल दिया है, मतलब बीच में करवटें बदलेंगी, समय करवटें बदलेंगी। पिछले पांच पांच साल की कहानी देखा जाए 26%, और जिन्होंने कोविड में हिम्मत दिखाई, इन्वेस्टमेंट किया, आप उनकी देखो 32% रिटर्न कमाया है।
32% रिटर्न कमाया है। हो सकता है आने वाले समय में ऐसी सिचुएशन हो, इसीलिए तैयार रहो इन चीज़ों के लिए, कमर कस के तैयार रहना। चार परसेंट गिरावट देखने को मिली थी। ओवरऑल इसका फंड साइज सोलह हज़ार एक सौ पचहत्तर करोड़ का फंड साइज है। होल्डिंग बहुत अच्छी सी कंपनी में है, इसीलिए मैंने इसमें ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट किया। आपको दिखा देता हूं कि कैसे लाइव इन्वेस्टमेंट हुआ है जो मैंने किया है, आपके स्क्रीन के सामने है। तो सिंपल सी बात है, देखो जब भी आप इन्वेस्टमेंट करो ये चीज़ हमेशा सोचो कि आप जो इन्वेस्टमेंट कर रहे हो आने वाले अपने बच्चों के लिए, अपनी फैमिली के लिए, अपने परिवार के लिए कर रहे हो। जो आज की जिंदगी में अगर आप सोच रहे हो एफडी से, आरडी से, सेविंग से पैसे कमा लोगे, मेरे दोस्त कभी नहीं कमा पाओगे। लाइफ में रिस्क लेना बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आप वो नहीं लोगे डेफिनेटली आप पैसा नहीं बना पाओगे Mutual Fund में। बिल्कुल नोट कर लेना मेरी बात, इसमें दो राय नहीं है। चलो 25,000 आपने देख लिया मैंने किस तरह इन्वेस्टमेंट किया। मैं दूसरे फंड के बारे में बताना चाहूंगा कि दूसरा फंड बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत फेवरेट फंड रहा है और मैं मिड कैप कैटेगरी का फंड मैंने लिया है। यस, बिल्कुल आपने सही कहा, वो हमारा हो गया H D F C mid cap fund. थोड़ी सी गिरावट मुझे देखने को मिली, थोड़ी सी एनएवी यहां कम रेट में मिली तो मैंने इसको ले लिया। लास्ट वन मंथ की कहानी देखा, 2.56% का रिटर्न, 2.56% का जो गिरावट मिली है मुझे, यही मुझे फायदा हुआ कि भाई साहब यहाँ थोड़ा मौका है कि आप यहाँ थोड़ा सा इन्वेस्ट कर सकते हो। लास्ट, लास्ट वन मंथ की कहानी देखो, आपकी एनएवी लगभग यहाँ 144 थी 17 अक्टूबर को, और कल की वन पहले कितनी 144, अभी हो गई 137। थोड़ा सा प्रॉफिट लगभग मिल गया आपको, कम रेट में एनएवी मिल गई भाई, आप यहाँ ज़्यादा इन्वेस्ट कर सकते हो। तो यहाँ मैंने ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ डाल डाला, बहुत अच्छा फंड है। और देखा जाए तो ये फंड ने ओवरऑल काफ़ी रिटर्न दिए हैं। ओवरऑल हमेशा मैं क्या कहता हूं, ओवरऑल देखा करो। ओवरऑल पिछले पाँच साल की कहानी 21.6% रिटर्न, जो बहुत अच्छी बात है। फंड साइज बहुत अच्छा फंड साइज है, बहुत लोगों ने इन्वेस्ट किया है। Indian hotels, Tata communication, Bharat electronics, Max health care institute, Indian bank, ये सारे लोगों ने यहाँ इन्वेस्टमेंट किया है। और बाकी मैंने कैसे लाइव इन्वेस्टमेंट किया है सब कुछ आपके सामने मैंने प्रेजेंट करके रख दिया है, जो बिल्कुल क्लियर है कि भाई साहब जब भी आपको इन्वेस्टमेंट करना है, जब भी आपको सिचुएशन करनी है, आपको बस इतना सोचना है कि this is the right moment, this is the right time जहां पास आपको देखना है कि बेस्ट फंड कौन-कौन से हैं। आप चाहो थोड़ा रिस्क लेके स्मॉल कैप कैटेगरी के में इन्वेस्ट कर सकते हो, थोड़ा मिड कैप में ले लो, बिल्कुल रिस्क नहीं चाहते कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, लार्ज कैप कैटेगरी का फंड ले सकते हो जहां पे इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। बस इतना ध्यान रखना कि हमें छोटी मोटी जो गिरावट है ये से हमसे बिल्कुल दूर रहना है, हमें बिल्कुल भी नहीं सोचना है कि ये गिरावट कब आई कब गई, क्योंकि हमने बहुत कुछ झेला है। यही मेरा थोड़ा सा मोटिवेशन वाला आपके लिए था कि भाई साहब सिचुएशन कैसी भी हो, आपका लक्ष्य इंपॉर्टेंट होना चाहिए। बीच बीच में टॉप अप, ये जो सिचुएशन है ना मार्केट का, आपको टॉप अप करने के लिए ना एक मौका दे दिया है। आपकी चॉइस है, आप डर जाओगे कि इन्वेस्ट करोगे, ये आपके ऊपर है। और आई अंडरस्टैंड, जो पूरी तरह पूरी तरह भरोसा है कि आप लोग डरोगे नहीं, क्योंकि चैनल फॉलो किया है। डेफिनेटली एक एक कण आपको Mutual Fund का बता रहा हूं। स्टॉक मार्केट का डर और बाकी Mutual Fund का डर दोनों खत्म लगभग करना ही है, राइट। बाकी कुछ वीडियो कैसा लगा जरूर बताना, चैनल पे नया सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।